Welcome to our YouTube channel let's learn with Abhishek. तो बहुत दिनों के बाद हम अपने प्लेटफॉर्म में फिर से वापस आए हैं आप लोगों के लिए एकदम इंटायरली न्यू टॉपिक जो इलेवेंथ क्लास के बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ट्वेल्थ वालों का ये कंप्लेन नहीं होना चाहिए कि सर हम लोग का वीडियोस कहाँ है। बीच में अभी ऑफलाइन क्लासेस भी चल रहे थे, तो उसके बाद हम छुट्टी में फिर से घर आए और ऑनलाइन अपने प्लेटफॉर्म को शुरू कर रहे हैं। अब ये जो ऑनलाइन क्लास चलेगा वो ऑफलाइन के साथ भी चलेगा। तो बच्चों क्लास ट्वेल्थ वालों के लिए एक चीज़ बता दें कि जो जितना भी डिवाइसेस हमको पढ़ना है क्लास इलेवेंथ से ट्वेल्थ तक, उन सारे डिवाइसेस का लेक्चर सेपरेटली आपको अपलोड किया जाएगा इस चैनल में। और साथ ही साथ क्लास इलेवन वाले बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी है, पता होना चाहिए आपको कि क्लास इलेवेंथ के एग्जाम में लगभग मल्टीपल चॉइस पूछे जाते हैं। तो हर चैप्टर से हम लगभग डेढ़ सौ से तीन सौ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का प्रैक्टिस यहाँ पर करवाने वाले हैं गाइस। ओके, तो welcome with the new entire new topic for the class eleventh physics के बच्चों के लिए। और साथ ही साथ हम इसमें इंग्लिश का भी वीडियोज़ लेकर के आने वाले हैं बच्चों। ओके, तो कम्प्लीटली इंटायर पैकेज मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले और किस बारे में इस टॉपिक को हम आज शुरू करेंगे, इससे पहले आपको बता दें कि हमारे चैनल में डेली क्या-क्या अपलोड किया जाता है। बीच में बहुत दिनों से छूट गया था क्योंकि I was busy in my examination and now I am, I am free, that's why I can carry on my with the topics. Okay, okay, then let's have a start. और उससे पहले बता दें कि हम लोग अपने चैनल में क्या-क्या लेकर के चलेंगे आगे। ओके, तो गाइज यहाँ पर आपको जो है बेसिकली इस चैनल में मिलता है हिस्ट्री एनसीईआरटी क्लास सिक्स से ट्वेल्थ तक का पोर्शन, ज्योग्राफी एनसीईआरटी क्लास सिक्स से ट्वेल्थ तक का पोर्शन, पॉलिटी एनसीईआरटी का सीरीज जो है क्लास सिक्स से ट्वेल्थ तक मिलेगा, इकोनॉमिक्स क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक मिलेगा, यहाँ मिस्टेक से इलेवन ट्वेल्व लिखा हुआ है। जनरल साइंस का पोर्शन हम यहाँ क्लास सिक्स से ट्वेल्थ तक को कवर करवाते हैं। तमिलनाडु का जो हिस्ट्री का जो पोर्शन आता है जो यूपीएससी पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको ख़त्म करवाया जाता है यहाँ पर, और ये सीरीज चल भी रहा है। और साथ ही साथ स्पेक्ट्रम का हिस्ट्री का, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का पोर्शन जो है उसका भी सीरीज चल रहा है। यहाँ योजना डिस्कशन वीकली स्टार्ट होता है, बीच में ब्रेक हो गया था, अब फिर से हम स्टार्ट करेंगे 2021 के यूपीएससी सेक्शन सेशन वालों के लिए। यहाँ नीट का मटेरियल, कुरुक्षेत्रा डिस्कशन और फिजिक्स स्पेशली क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ के बच्चों को यहाँ पर करवा, कवर करवाया जाता है। और आज का जो हमारा टॉपिक चलने वाला है वो क्लास इलेवन के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर चलने वाला है। jee mains का मटेरियल, नीट का मटेरियल, एनडीए airforce का मटेरियल, सारे के सारे चीज़ यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं गाइस। और ये सारा का सारा टॉपिक आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाता है the one and only Abhishek sir के द्वारा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक बच्चे। देखिए बच्चे, तो हमारा आज का जो टॉपिक स्टार्ट होने वाला है क्लास इलेवेंथ फिजिक्स का यूनिट नंबर थ्री।
यूनिट नंबर थ्री, किसी बच्चे को ये डाउट नहीं होना चाहिए कि यूनिट वन और टू कहाँ है, तो वो हम चलेंगे, वो हम यहाँ ऑनलाइन भी कवर करवाएंगे। लेकिन उससे पहले जो सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जिसको आप नाइन्थ क्लास में बहुत अच्छे से पढ़ के आए होंगे, उसको हमने कवर करना शुरू करना सही समझा। और इसका रिलेशन प्रीवियस कोई भी वीडियो से, किसी भी चैप्टर से नहीं है, तो इसको जो बच्चा पहली बार भी आज इस वीडियो को देख रहा है उसको भी समझने में ये आसानी होगी बच्चे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। और हाँ बच्चे, आपसे एक चीज़ गुजारिश है कि आप कभी भी वीडियो को स्किप करके नहीं देखिएगा। आगे 10-10 सेकंड का जो आप आगे बढ़ा के देखते हैं ना, वो चीज़ नहीं करिएगा, क्योंकि ये एजुकेशनल चैनल है ना, इसमें आपको ज्ञान की बातें होती है और ज्ञान लेने में इंसान को बोरियत फील होती है। इसलिए ये चीज़ आप हमको 20 से 25 मिनट आपका अपना हर दिन का दे दीजिएगा, हम गारंटी देते हैं आपको सब कुछ लेक्चर चलते दौरान समझ में आ जाएगा। बस स्किप नहीं कीजिएगा, सुनते जाइए। तो स्टार्ट करते हैं टॉपिक अपना। चैप्टर का नाम है यूनिट नंबर थ्री, टॉपिक का नाम है laws of motion. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टेन मार्क्स में laws of motion ten marks में इसका टॉपिक स्टार्ट होता है। टॉपिक इससे एग्जाम में क्वेश्चन आता है बच्चे। ओके, तो इसका जो नोट्स है इसको भी हम प्रोवाइड करवाएंगे, नोट्स बनाने की भी कोई ज़रूरत नहीं, हम जो बोल रहे हैं सुनते जाइए सिर्फ। laws of motion, गति के नियम, ये आप पढ़े होंगे। तो गति के नियम को शुरू करने से पहले हम ये आपको बताना चाहते हैं बच्चे कि जो बच्चे गति के नियम को पढ़ना चाहते हैं, इससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि गति किसे कहते हैं। हम कब कहेंगे कि कोई वस्तु गति में है। तो चलिए रेडी है, स्टार्ट है, स्टार्ट करें समझने के लिए। चलिए पाँच सेकंड का टाइम है आपके साथ पास, वीडियो को पॉज कीजिए और आप हमको बताइए कि किसे कहते हैं गति, कब कहेंगे कि कोई बॉडी गति में है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा बच्चे, वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप हमको इसका आंसर दीजिए कि गति आखिर कहते किसको हैं। पाँच सेकंड बाद आप फिर से वीडियो को स्टार्ट करके सुनिएगा। ओके, तो I hope आपने सबने आंसर दे दिया होगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं कि क्या होता है, कब कहेंगे कि कोई बॉडी गति में है। ओके, ध्यान से समझिएगा बच्चे, दो चीज होता है, एक होता है रेस्ट, एक होता है मोशन, जो हमारे इस चैप्टर का पहला टॉपिक भी है। एक होता है रेस्ट, एक होता है मोशन, मतलब एक स्थिर और एक होता है गति में। तो सबसे पहले मोशन को जानने से पहले, गति को जानने से पहले यह पता करना पड़ेगा कि what is rest. हम लोग कब कहेंगे कि बॉडी स्थिर है। समझिएगा बच्चे, रेस्ट, कोई बॉडी स्थिर है ये हम कब कहेंगे। मान के चलते हैं कि मेरा कोई एक स्टूडेंट है ए और कोई दूसरा स्टूडेंट है बी, मान लीजिए बी संजय है, ए कोई दूसरा स्टूडेंट है। ध्यान से समझिएगा, कोई बॉडी को रेस्ट में हम कब कहेंगे, दो चीज जानना जरूरी है। मान के चलते हैं कि कोई बॉडी है ए, कोई दूसरा बॉडी है बी, कोई एक मेरा स्टूडेंट है ए, कोई दूसरा स्टूडेंट है बी, कोई भी समझ सकता है, ठीक है।
और अब मान के चलते हैं अभी घड़ी में बज रहे हैं बारह, कितने बज रहे हैं? बारह। तो ध्यान से समझिएगा, मान के चलिए, मान के चलिए कि मान लो कोई वस्तु जो पॉइंट ए पर रखा हुआ था, कोई मेरा जो स्टूडेंट था वो पॉइंट ए पर था और दूसरा स्टूडेंट पॉइंट बी पर था। क्या कितना बजे? बारह बजे। मान लीजिए टाइम आगे बढ़ गया, बारह बज के पाँच मिनट हो गया, ठीक है, बारह बज के कितना मिनट हो गया? पाँच मिनट हो गया। और जो मेरा स्टूडेंट ए था और बी था वो एक ही जगह पे खड़े हैं, वो, वो अपना पोजीशन को एक जगह से दूसरा जगह मूव नहीं करवा रहे हैं। मान के चलते हैं बच्चे, फिर से समझिएगा ध्यान से, मान के चलते हैं कि ए और बी का दूरी है तीन मीटर, बारह बजे भी तीन मीटर था और बारह बजे भी तीन मीटर था और बारह बज के पाँच मिनट में भी इन दोनों के बीच का दूरी जो है तीन मीटर ही है। तो अब हम ये देखेंगे, हमने ये ऑब्जर्व किया कि ये जो दोनों जो थे अपने पोजीशन को, अपने जगह को एक दूसरे के आधार पर जो है बदल नहीं रहे थे और एक ही जगह पे थे, इन्होंने अपना पोजीशन को बदला नहीं था। कहने का मतलब, और मान के चलते हैं कि पहला जो ए है वो ईस्ट डायरेक्शन की है, पूरब की ओर, और दूसरा जो है वेस्ट डायरेक्शन की, पश्चिम की ओर, मतलब आमने सामने मुंह करके खड़ा है। बारह बजे भी यही स्थिति थी, बारह बज के पाँच मिनट में भी यही स्थिति है, दूरी तीन मीटर और डायरेक्शन ईस्ट वेस्ट। बारह बज के दस मिनट में भी यही स्थिति है, दूरी तीन मीटर और डायरेक्शन ईस्ट वेस्ट। समझ रहे हैं बात को? मतलब हम लोग ये कहेंगे कि ये जो दोनों बॉडी है वो एक दूसरे के रिस्पेक्ट में, एक दूसरे के अनुसार रेस्ट में ना, एक कोई बॉडी तीन मीटर से थोड़ा सा भी नहीं हिल रहा है, मतलब रेस्ट में थोड़ा सा भी हिल ही नहीं रहा। अब ध्यान से समझिएगा, मान के चलते हैं कि मोशन में मतलब कि यहाँ पर ये बैठा हुआ है, है ना, ध्यान से समझिएगा फिर से, ये जो बॉडी है इन दोनों के बीच का दूरी चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। एक एग्जाम्पल समझे, मान के चलते हैं ये एग्जाम्पल आपको नहीं समझ में आया, फिर से एक एग्जाम्पल देते हैं। ध्यान से समझिएगा बच्चे, ये हमारा कमरा है, ये हमारा वॉल नंबर ए है, पहला दीवार है, और हम यहाँ पर बैठे हुए हैं, अभिषेक ए बी इस जगह पे बैठा हुआ है, और दीवार से इसकी दूरी है, दीवार से इसकी दूरी है दो मीटर, ध्यान से समझिएगा, और इसका शकल इस डायरेक्शन की ओर है, देख रहे हैं ना, शकल दीवार की तरफ है। अभी समय मान लीजिए हो रहा है बारह बज के पाँच मिनट, मान के चलते हैं हम कि बारह बज के पंद्रह मिनट में भी मेरा शकल इधर ही मुड़ा हुआ है, और मेरे और दीवार का दूरी जो है वो कितना, दो ही मीटर है। तो हम लोग क्या कहेंगे, हम रेस्ट में। हम क्या कहेंगे, हम रेस्ट में। हम किसके अनुसार रेस्ट में हैं, तो हम दीवार के अनुसार रेस्ट में, ठीक है। ये दूसरा एग्जाम्पल था, मान के चलते हैं इसमें भी अगर नहीं समझ में आता है तो तीसरा एग्जाम्पल लेते हैं। ध्यान से समझिएगा बच्चे, आप अपने दोस्त को देख रहे हैं, आप दस मिनट से देख रहे हैं लगातार वो एक ही जगह पर है, तो हम क्या बोलेंगे कि वो आदमी किसमें है? रेस्ट में। इसके लिए क्या ज़रूरी था? मान के चलते हैं कि बारह बज के तेरह मिनट में हमने उसको देखा और बारह बज के बज के तेईस मिनट तक वो एक ही जगह पर था। मतलब क्या है उसमें? वो रेस्ट में। कहने का मतलब क्या हुआ कि वो अपना पोजीशन को इधर उधर घुमा नहीं रहा है। किसके साथ साथ? समय के साथ साथ। तो हम लोग क्या बोलेंगे कि बॉडी किसमें है? रेस्ट में। बच्चे, उसी का डेफिनेशन यहाँ पर लिखा हुआ है कि a body is said to be at rest if it does not changes its position with respect to the time and observer. तो कहेंगे कि कोई बॉडी रेस्ट में तब है जब वो अपना पोजीशन को चेंज नहीं कर रहा है, डज not changes लिखा हुआ है अपने पोजीशन को। किसके किसके रिस्पेक्ट में? टाइम और ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में। टाइम तो अभी बता दिया ना, बारह बज के पाँच मिनट, बारह बज के दस मिनट। ऑब्जर्वर क्या होता है? जैसे अगर बात करें बच्चे कि आपका दोस्त एक जगह पर बैठा हुआ है तो आप उसको, उसको देख कौन रहा है? हम देख रहे हैं उसको। तो देखने वाला ज़रूरी है, मेरे नज़र में वो रेस्ट में है। ये चीज़ आपको एकदम दो मिनट के अंदर क्लियर हो जाएगा कि हम कहना क्या चाह रहे हैं, ये चीज़ समझ में आएगा। और मोशन में किसको बोलेंगे? रेस्ट समझ में आ गया होगा कि अगर समय के अनुसार कोई बॉडी अपना समय, अपना पोजीशन को परिवर्तन नहीं करता है तो हम ऐसा कहेंगे कि बॉडी किसमें है? बॉडी रेस्ट में। ओके, अगला टॉपिक है बॉडी कब मोशन में होगा। व्हेन हम लोग ये कब कहेंगे कि बॉडी किसमें है? मोशन में। तो ध्यान से समझिएगा, a body is said to be in motion if it changes its position with respect to time and observer. मतलब किसी बॉडी को हम तब कहेंगे कि वो गति में है जब वो समय के साथ अपने पोजीशन को बदलेगा। मान लीजिए हम किसी स्टूडेंट को, किसी दोस्त को, मान लीजिए एक स्टूडेंट है संजय और दूसरा स्टूडेंट है मुकेश। संजय लगातार खड़े होकर मुकेश को देख रहा है और मुकेश इधर उधर जा रहा है, एक जगह से दूसरा जगह घूम रहा है। तो अग-, देखने वाले के नज़र में, मतलब संजय के नज़र में मुकेश किसमें है? मोशन में। समझ रहे बात को? तो इस तरह से हम कहेंगे कि कोई बॉडी मोशन में है जब वो समय के साथ अपना मु-, अ, परिवर्तन, अपने पोजीशन में, अपने स्थिति में बदलाव लाएगा। समझ रहे हैं? ये चीज़ हम आपको समझाते हैं, अभी तुरंत अब क्लियर हो जाएगा, दो मिनट का समय समाप्त हुआ। अगला जो हमारा टॉपिक है, बहुत ही आसान सा टॉपिक है, वो है मोशन is relative. एक बार बच्चे, एक बार अगर नहीं समझ में आता है तो वीडियो को पॉज कीजिए, पीछे जाइए, फिर से सुनिए, डेफिनेटली आपको समझ में आएगा। अगर इसके बाद भी किसी प्रकार का आपको डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, आपको जरूर से आंसर उसका मिलेगा। मोशन इज रिलेटिव, इसका क्या कहने का मतलब है, तो ध्यान से समझिए। इसका कहने का जो मतलब है वो हम बता रहे हैं, उसके बाद इसको आप समझाते हैं। इसका कहने का मतलब ये है कि मोशन इज रिलेटिव का मतलब ये हुआ कि कोई एक वस्तु एक ही समय में, मान के चलते हैं बारह बज के पाँच मिनट में, वो रेस्ट में भी हो सकता है, वो मोशन में भी हो सकता है, एक ही साथ दोनों चीज हो सकता है। अब आप सोचिएगा, आप तो कंफ्यूज हो गए होंगे कि सर दोनों चीज कैसे हो सकता है, how is it possible कि कोई बॉडी एक साथ रेस्ट में भी रहे, मोशन में भी रहे, ये कैसा पॉसिबल है, ये कैसे हो सकता है, हाउ इज इट पॉसिबल. समझाते हैं, ये पॉसिबल है बच्चे।
ध्यान से समझिए ये कैसे पॉसिबल है। एग्जाम्पल, कहानी सुना रहे आपको हम ऑफलाइन क्लासेस में भी बहुत सारी कहानियाँ सुनाए। एक कहानी सुनिएगा ध्यान से, बहुत ही अच्छा लगेगा। मान के चलते हैं कि मुकेश जो है, मुकेश वो घर जा रहा है, Mukesh is going to home, और उसको बस स्टैंड तक छोड़ने के लिए जा रहा है संजय। कौन जा रहा है? संजय। अब ध्यान से समझिएगा, संजय मुकेश को बस स्टैंड तक छोड़ने जा रहा है। मुकेश बस में बैठ गया, मुकेश बस में बैठ गया, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। और मुकेश जा करके किसी एक सीट में बैठ गया, मुकेश जा करके किसी एक सीट में बैठ गया। तो हमने फिर से क्या कहा कि मुकेश जा करके इस बस में किसी एक सीट में बैठ गया और उसके बगल में एक लड़की आके बैठ गई। हंसना नहीं है, समझना है ध्यान से, है ना, बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है। एक लड़की उसके बगल में, उसके बगल के सीट में आके बैठ गई। पता नहीं भाई ये मुकेश ही जाने कि उसको मज़ा आ रहा है, अच्छा लग रहा है या खराब लग रहा है, ठीक है। कोई कोई बात मतलब कि किसी भी बात को दिल पे ना लिया जाए, हो ना। बहुत सारी लड़कियाँ भी इस वीडियोस को देखती हैं, देखेंगी, तो दिल पे नहीं लेना है, जस्ट एंजॉय यार। Study is all about enjoy and learn, okay. तो कि, कोई लड़की आकर के मुकेश के बगल में बैठ जाती है। अब ध्यान से समझिएगा, गाड़ी चला, बस स्टैंड से गाड़ी आगे बढ़ा, तो जैसे बस स्टैंड से गाड़ी आगे बढ़ा, गाड़ी के साथ साथ मुकेश भी आगे बढ़ा, क्योंकि उसी में ना बैठा हुआ है मुकेश। तो मतलब क्या, और बस स्टैंड में बस के बाहर कौन था जो उसको पहुँचाने गया था? संजय। तो संजय के अनुसार, संजय अगर ऑब्जर्वर है, अगर देखने वाला संजय है, तो उसके अनुसार मुकेश मोशन में या रेस्ट में? मोशन में आ गया ना, जब गाड़ी चलना शुरू किया साथ साथ मुकेश भी चलना शुरू किया, मतलब मुकेश किसमें आ गया? मुकेश आ गया मोशन में। लेकिन अगर हम बात करें बगल में जो लड़की बैठी हुई थी, क्या मुकेश और उस लड़की का पोजीशन में चेंजेस होगा? क्या उनकी दूरी में थोड़ा सा भी चेंजेस होगा? अगर मान लो दो मीटर की दूरी में बैठा हुआ है तो इंटायर जर्नी जब तक वो लड़की उतर नहीं जाती है वो दो ही मीटर में रहेगा ना। मतलब उस लड़की के अनुसार मान लीजिए बारह बज के तेरह मिनट में वो गाड़ी पर बैठा है, बारह बज के पंद्रह मिनट में गाड़ी खुल गई, तो संजय के अनुसार मुकेश किसमें आ गया? मोशन में आ गया ना। लेकिन बारह बज के पंद्रह मिनट में ही ठीक वो लड़की के रिस्पेक्ट में किसमें था? अगर उसको देखने वाली लड़की है तो उसके रिस्पेक्ट में वो किसमें है? रेस्ट में है ना, क्योंकि उन दोनों का दूरी नहीं बदल रहा है लड़की और मुकेश का, है ना। लेकिन अगर देखने वाला संजय है तो संजय के मुकाबले उसका जो दूरी है वो बदल रहा है। मतलब संजय के रिस्पेक्ट में मुकेश मोशन में है, लेकिन उस लड़की प्यारी सी कन्या के रिस्पेक्ट में जो मुकेश है वो किसमें है? रेस्ट में। उल्टा बोल दिया शायद मैंने कि संजय के रिस्पेक्ट में वो जो मुकेश है वो मोशन में है, लेकिन
लड़की के रिस्पेक्ट में वो जो है मुकेश वो रेस्ट में। मान के चलते हैं कि ये समझ में नहीं आया। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, बहुत ही आसानी से समझ में आएगा बच्चे।
ध्यान से समझिएगा बच्चे, ठीक है। हम पॉइंट ए पर बैठे हुए हैं, यहाँ पर मेरा किताब रखा हुआ है, हम इस बुक को नहीं छू रहे हैं। तो मेरे रिस्पेक्ट में अगर देखने वाले हम हैं, अगर दृष्टि मेरा काम कर रहा है, तो मेरे रिस्पेक्ट में ये जो हमारा बुक है वो किसमें है? रेस्ट में है ना, रेस्ट में है ना। पॉइंट टू बी नोटेड, मेरे रिस्पेक्ट में अगर देखने वाले हम हैं, देखने वाले को ऑब्जर्वर बोलते हैं, ओके, अगर ऑब्जर्वर हम हैं तो ये किताब किसमें है? रेस्ट में। ध्यान से समझिएगा। अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो दूसरा बात सुनिएगा। ये है हमारा सन, बेटा नहीं, एस यू एन सन। इसके चारों ओर हमारी प्यारी पृथ्वी घूम रही है और पृथ्वी में ही भारत देश में हम हैं और भारत देश में कोई गाँव है, वहाँ एक छोटा सा कमरा है जहाँ हम बैठे हुए हैं, मेरे बगल में मेरा किताब रखा हुआ है। और हम लोग सब जानते हैं कि पृथ्वी सूरज के चारों ओर लगातार घूमती है, तो हम और मेरा किताब पृथ्वी के साथ साथ घूम रहा है या नहीं? ध्यान से समझना। तो किताब भी क्या है? पृथ्वी पर रखा हुआ है और पृथ्वी घूम रही है तो साथ साथ किताब भी घूम रहा है। और यहाँ रेस्ट पर कौन है? सन है, सन स्थिर है और उसके चारों ओर हमारा जो ये है पृथ्वी घूम रही है। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर सन भी तो मूव करता है। हाँ मूव करता है, लेकिन अभी हम उसको रेस्ट में मान के चले हैं ना, क्योंकि वो किसी दूसरे के चारों ओर घूमता है, वो मिल्की वे के चारों ओर घूमता है, लेकिन पृथ्वी के मुकाबले तो वो रेस्ट में है ना। तो चलो, अगर देखने वाला सूरज है तो सूरज के मुकाबले सूरज अगर देखने वाला है तो उसके नज़र में पृथ्वी घूम रही है, और पृथ्वी के साथ साथ अभिषेक भी घूम रहा है, मतलब हम भी घूम रहे हैं, ए भी घूम रहा है, और ए के बगल में जो किताब रखा हुआ था वो भी घूम रहा है, क्योंकि वो भी तो पृथ्वी पर रखा हुआ है। तो हमने ये देखा कि किताब अगर देखने वाले हम हैं तो किताब रेस्ट में है, लेकिन अगर देखने वाला सूरज है तो किताब मोशन में है। मतलब एक ही समय में कोई एक वस्तु रेस्ट में भी हो सकता है और मोशन में भी हो सकता है। इसे हम कहते हैं motion is relative. Motion is relative या रिलेटिविटी ऑफ मोशन इसको हम लोग बोलते हैं। ओके, अब ध्यान से समझिएगा बच्चे, इसी थ्योरी पर आगे आधारित है Einstein theory of relativity. Relativity, relative का कॉन्सेप्ट यहीं से आया। तो इसको पढ़ते हैं हम कि क्या थ्योरी हमने लिखा है। देखिए बच्चे, यहाँ लिखा हुआ है motion is relative, a body can be at rest at a time with respect to a body, at the same time it can be in motion with respect to another body. मतलब कोई वस्तु किसी एक बॉडी के रिस्पेक्ट में, मतलब उसके, उसके नजरिए से रेस्ट में हो सकता है, एट द सेम टाइम ठीक उसी समय It can be in motion, वो गति में हो सकता है किसी दूसरे वस्तु के नजरिए से। इसको बोलते हैं रिलेटिविटी ऑफ मोशन या मोशन इज रिलेटिव। अब ये मोशन इंटायर होने का कारण क्या है, इसको हम लोग देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, वो फोर्स है। अब आगे हम लोग फोर्स के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद Newton के द्वारा दिया गया गति का नियम था। तो बच्चे वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक कीजिए। आपको व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा सारा का सारा लेक्चर। और एक चीज़ और, एक चीज़ और, अगर आपको पसंद आता है तो बस ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पढ़ इसको पहुंचाइए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो लॉकडाउन में पढ़ना चाहते हैं लेकिन पढ़ नहीं पा रहे हैं क्योंकि पढ़ाने वाला कोई मिल नहीं रहा है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं इस चीज़ को। आप, आप बस ज़्यादा मत कीजिए, दो चार लोगों के अपने जो ग्रुप में हैं उनको मदद कर दीजिए। और अगर आपको पसंद आता है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, और नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक करना भी मत भूलिएगा। कोई भी डाउट होता है बार बार लगातार वीडियो को पॉज करके देखिए, इसके बाद भी डाउट रह जाता है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए। I will always be there to answer you guys. Okay, तो सबका पीडीएफ आपको मिल जाएगा व्हाट्सएप ग्रुप में। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में जो आएगा कल। ओके, तब तक के लिए bye, God bless you all. आगे हमारा टॉपिक फोर्स है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मिस मत करिएगा guys. God bless you all. चलिए।